हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome है आपके अपने चैनल में। सुबह के जो है साढ़े पाँच का टाइम हो गया है और पाँच बजे मैं उठ गई थी, चाय पानी अपना ले लिया, थोड़ी बहुत देर बैठ भी गई थी ऐसा ही, क्योंकि थोड़ी बहुत हल्की फुल्की ठंड लग, इतनी ठंड भी नहीं थी मतलब फिर भी हल्की फुल्की लग रही थी। और यहाँ पर जब मैं चाय पीने बैठी थी ना, उस टाइम मैंने ये आलू जो उबलने के लिए रख दिए थे साथ साथ में ही, तो आलू उबल चुके हैं। अब इनको थोड़ा ठंडा होने के लिए जो मैं इनको छोड़ दूँगी, थोड़ा बहुत ठंडा होने के साथ साथ में तब तक मैं वरुण को उठाऊंगी और वरुण को पानी वगैरह दूंगी, तो उसके बाद जो है वो अपने आप जो है उठ जाएगा। फिर उसके बाद उसको कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, बीच बीच में एक आधी बार बस पूछ लेती हूँ कि सारी चीज़ें रेडी होगी कि नहीं, क्योंकि वो जिस काम में बिज़ी होता है ना फिर उसी काम के बारे में पूछती हूँ कि बेटा वो प्रॉपर कंप्लीट हो गया कि नहीं, सारा सामान एक जगह रख लिया कि नहीं। वैसे तो कोशिश करती हूँ कि मैं रात को ही प्रॉपर सारा सामान रखवा के छोड़ दूँ और उसको आदत जो है मैं बनवा भी रही हूँ, क्योंकि बच्चे को क्या है, चाहे हम हैं या छोटे बच्चे हैं, कोई भी चीज़ एकदम प्रॉपर से जो है आदत नहीं पड़ती है, धीरे धीरे इन चीज़ों की जो है वो आदत पड़ जाती है। तो यहाँ पर जो है तब तक मैंने साथ में आलू उबाल दिए हैं। अब मैं बनाने वाली हूँ आलू का पराठा और तब तक जो है ये ठंडे होंगे आलू। मैंने हरा धनिया काफ़ी सारा काट दिया है और यहाँ पर हरा धनिया मैंने थोड़ा बहुत जो है साफ़ सुथरा जो है वो किया था, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत गिर गया था। और अभी यहाँ पर जो है मैं तब तक ब्रश कर लेती हूँ। वरुण ने ब्रश कर ली है और वरुण मेरी, मैं जैसे आप लोगों को बताया कि मैं और वरुण एक साथ ही ब्रश करते हैं, लेकिन वरुण ने आज पहले ब्रश कर ली, मैं आलू और ये सब कामों में लगी हुई थी तो मेरी रह गई थी। तो अब मैंने भी जो है ब्रश कर ली है। ये सारा हरा धनिया मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें गरम मसाला और चाट मसाला मेरा ख़त्म हो गया है। अच्छा, मसालों में क्या होता है, कमेंट आया था आप कौन से मसाले यूज़ करते हो। कुछ मसाले मुझे जो है एवरेस्ट के पसंद है और कुछ मसाले मुझे कैच वाला जो ब्रांड है उसके पसंद है। और यहाँ पर जो है वरुण अभी नहाने की तैयारी करेगा। उसका पानी भी जो है वो गर्म हो गया था और गर्म होने के बाद में उसका पानी उसका मैं ही डालती हूँ, वो सारी चीज़ें रेडी कर लेता है, लेकिन पानी उसका बाल्टी में डालना सारा मतलब जितना उसको गर्म पानी से नहाना है ना, हल्के गर्म से नहाना है या ज़्यादा गर्म से नहाना है, वो सारी चीज़ें के जो है वो मैं देखती हूँ। और फिर जो है वो डाल डूल के तैयार करके तब मैं जो आ जाती हूँ। और यहाँ पर जो है मैं तब तक आटा वगैरह लगाने की तैयारी कर लेती हूँ। उससे पहले जो है पानी गर्म करने के लिए रख दिया, साथ साथ में मैं भी पानी पीऊँगी। अभी जैसे ना आज पता नहीं क्यों बार बार मैं पानी भी पी रही हूँ और बार बार ही जो है आ, मुझे आ, मतलब बहुत ज़्यादा जो है वो प्यास लग रही थी और बार बार ही ये हो रहा था कि हाँ मैं <laughs> टॉयलेट के लिए मैं जाऊँ, तो ऐसा कुछ जो है वो आज बार बार हो रहा था। और मेरे पास ना कमेंट भी आया था, दी आप जो है किस चीज़ की दवाइयाँ जो है वो खाते हो डेली बेसिस पे, आप लोग आप इतने लंबे टाइम से दवाई खा रहे हो तो किसके जो है वो दवाई खाते हो। तो आ, क्या है कि आ, मुझे आ, बहुत पिछले डेढ़ दो साल से आ, पिछली जनवरी की या फर, फरवरी की बात है, तभी से मुझे जो है आयरन कैल्शियम की, विटामिन डी थ्री, इन चीज़ों की जो है वो कमी, ब्लड की कमी जो है वो ना महसूस हो गई थी और मैंने पूरा ट्रीटमेंट भी लिया है, लेकिन पता नहीं क्यों उस आठ दस महीने में मैं बिल्कुल ठीक रही। अब पिछले तीन चार महीने से मुझे वही दिक्कतें फिर से शुरू हो गई हैं। और आपको पता है दिवाली के बाद जो है मैं एडमिट भी रही थी दो तीन दिन, तो आ, पता नहीं ये चीज़ें मुझे बार बार क्यों उभर के जो है वो आ रही हैं। और इस बार तो मेरी हालत पहले से भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। तो वो एडमिट होने के बाद जो है बाद में जो दवाइयाँ वगैरह चल रही थी तो वो लगातार मुझे तीन महीने तक खानी है। अभी देखो कितना कुछ फ़र्क जो है वो पड़ता है, क्योंकि क्या है पिछले दो तीन दिन में अब मुझे इतनी थकावट महसूस हो रही है, मेरे पैर एक एक हड्डी जो है वो इतना चस चस जो है वो कर रहा है, इतना दर्द होता है। बस रात शाम को ये होता है कि जब मैं हिमांक को थेरेपी करा के वापस लाती हूँ ना तो उस टाइम पे मुझे ये महसूस होने लग जाता है कि बस अब तो मैं आराम कर लूँ, मुझे कोई बोले ना और मैं जो है वो सो जाऊँ, मुझे इतना जो है वो महसूस होता है। और यहाँ पे जो है गर्मा गर्म पराठे जो है मैंने अभी दो तीन पराठे बना दिए हैं और एक तो वरुण खाकर जाएगा, एक वरुण को मैंने लंच में डाल दिया, तीसरा मैंने बनाया था अपने लिए, क्योंकि मैं दवाई वगैरह लूँगी ना तो आ, क्या होता है दिन में कई बार क्या होता है मैं दवाई भूल जाती हूँ तो मुझे दिक्कत हो जाती है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि मैं जो हिमांक के वरुण के जाते ही तुरंत मैं जो है अपने लिए नाश्ता वगैरह बना लूँगी, मतलब साथ साथ मैं अपना भी बना लूँगी और वरुण को छोड़कर आने के बाद मैं तुरंत अपना नाश्ता पानी करके दवाई लूँगी और बाद में जो है हिमांक को रेडी करूँगी। यहाँ पर हिमांक को भी मैंने रेडी कर दिया था, वरुण स्कूल चला गया है और हिमांक को आज मैंने बहुत लंबे टाइम पहले ही जो कर, करीबन पौना घंटा पहले जो हिमांक को रेडी कर दिया था। तो उसकी बस जो है आज नौ बजे आएगी और ये करीबन जो है सवा आठ का टाइम हुआ था, तो तब तक ये रेडी हो गया था। अभी जो है गर्म पानी मैंने अपना नहाने के लिए जो है वो लगा दिया है और हिमांक को भी जो है बीच में नाश्ता वगैरह उसके लिए भी एक पराठा बनाया, मतलब ये प्रॉपर रेडी है, बस आएगी और ये चला जो है स्कूल चला जाएगा। तब तक ये कपड़े रखे हुए थे जिनकी दो तीन दिन से तय नहीं बन पा रही थी, आज साथ लगे हाथ मैंने इनकी भी तय बना के रख दी है, क्योंकि अभी और कोई काम हो नहीं सकता है, झाड़ू वगैरह नहीं लग सकती है और ना पोछा लग सकता है, क्योंकि जब तक सारे घर से नहीं जाते हैं तब तक नहीं हो पाता है। हिमांक तो परेशान नहीं करेगा इन चीज़ों के लिए, तो अभी जो है हिमांक के पापा भी नहीं गए थे, ड्यूटी से आए हुए थे, तो वो भी नहीं गए थे, तो उनका ये था कि वो भी अभी नहा रहे हैं और नहाने के बाद उनका भी लंच वगैरह बनाऊंगी और फिर उसके बाद ही जो है तब तक वरुण भी, हिमांक भी चला जाएगा और उसके बाद वो भी चले जाएंगे और आराम से जो है अकेले मैं काम कर लूँगी। अभी जो है कमेंट आया था दी आप पिल्लो कब वॉश करो, हमें बताओ कि कैसे पिल्लो वॉश करते हो। आज मैं वही आपको अभी दिखाने वाली हूँ और प्रॉपर बताऊंगी कि कैसे क्या पिल्लो जो है वो मैं वॉश करती हूँ। ये मैंने बहुत सारे नुस्खे जो यूट्यूब पे देखे हैं, लेकिन उनमें से कोई भी नुस्खा मैं नहीं कहूँगी प्रॉपर कामयाब है। मैं आज ये जो नुस्खा मैं अभी बताने वाली हूँ, ये वाली चीज़ जो मैं बताने वाली, इससे आपके पिल्लो जो हैं एकदम जैसे आप मार्केट से ख़रीद कर लाते हो ना, एकदम ऐसे हो जाएंगे। एक तरफ से मैंने जो है पिल्लो खोल लिया है और इस जो है ये पिल्लो है फाइबर का, कॉटन का नहीं है। आजकल जो है फाइबर के ही पिलो आते हैं और इस तरह से पिलो निकाल के आपको उतार ले फाइबर को लेके, हिस्से लेके, और ऐसे खींचने हैं, बिल्कुल तोड़ देना है फाइबर को। इसको अच्छे से ऐसे ही बारीकी से एक एक कोना उतारेंगे, लेंगे और एक एक कोने को बिल्कुल ऐसे ही फाड़ देंगे अच्छे से चौड़ा चौड़ा। इससे क्या होगा कि जब हम, आपने देखा होगा कि जब हम मार्केट से पिलो लेकर आते हैं बहुत ही फूले फूले होते हैं, काफ़ी मतलब मज़ा आता है उनको यूज़ करने में, लेकिन धीरे धीरे हम उसको यूज़ करते हैं और वो पिलो जो है वो पिचक जाते हैं। तो उसमें ये फाइबर जो है एक दूसरे के साथ ऐसी पिचक जाती है जिससे मतलब बहुत ज़्यादा मतलब ये हो जाता है, पिल्लो हमारा ऐसा लगता है कि हमने बेड पे ही डायरेक्ट हमने अपना सिर रख दिया है। तो हमें ऐसे नहीं करना है, ऐसे निकालना है और ऐसे ही जो है अलग अलग कर देना है। और बाकी का जो ये बच गया है कवर, इसको अलग से बाल्टी में आप सरफ डाल सकते हैं, उसमें सरफ के अंदर विनेगर डाल सकते हैं, मीठा सोडा डाल सकते हैं, ये सारी चीज़ें डालकर अच्छे से रगड़ रगड़ के अच्छे से इसको जो वॉश कर सकते हैं। बाद में अगर कोई इसमें वाइट कलर का है तो नील देना चाहे तो हल्का फुल्का नील भी जो इसके अंदर दे सकते हैं। और जब ये पिल्लो सूख जाए, फाइबर जो है वापस इसके एक फाइबर जो है, एक चीज़ का ध्यान रखें, जैसे आप इस फाइबर को तोड़ोगे ना, कितनी सारी ये इसमें कन्वर्ट हो गई है, तो उसका क्या होगा, एक पिलो के अंदर वापस डालोगे तो आपको फाइबर एक्स्ट्रा पड़ेगी, एक्स्ट्रा मिलेगी। वो ऐसा लगेगा कि ये तो फाइबर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा है, कहाँ से इसमें कैसे डालूँ, लेकिन आपको दबा दबा के दबा दबा के इसको फिल कर देना है वापस फिर से। और ये बाद में इसको अगर आपके पास मशीन है तो उसमें मशीन से टाका लगा ले, अगर आपके पास मशीन नहीं है, सुई धागा तो आपके पास ज़रूर होगा, सुई धागे से जो है आप टाका लगा सकते हैं और आपका नया चमकदार पिलो जो है वो हो जाएगा रेडी। और अभी जो है मैं नहाकर आ गई हूँ और नहाने के बाद जो है आ, मैंने आराम से बैठकर सबसे पहले धूप में, क्योंकि बहुत अच्छी धूप जो है वो निकली हुई थी, मैंने अपने बालों में मसाज की है, क्योंकि कल मैंने मेहंदी लगाई थी ना, तो आ, सरसों के तेल की जो है वो मसाज करी है। और वो आपके बालों में मेहंदी लंबे टाइम तक कैसे टिकी रहेगी उसके बारे में मैं कल जो एक्सप्लेन करूँगी, और मैं क्या क्या डालती हूँ अपनी मेहंदी में वो चीज़ भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अभी जो है बर्तन वगैरह अपने बाहर मैंने सुबह जो रात के बर्तन थे ना वो मैंने बाहर रख दिए थे, धूप निकले तब अब ये सूख गए हैं, साथ साथ में ये बर्तन वगैरह भी लगा दूंगी और उसके बाद आराम से बात करेंगे आपसे। हेलो जी, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। चेहरा लाल हो गया है बिल्कुल, ये देखो धूप में बैठी थी अलग से, और धूप में भी मैं बैक करके बैठी थी, इसलिए इतना ज़बरदस्त लाल, पता नहीं क्या हो गया एकदम, जैसे कोई मतलब रिएक्शन वगैरह होता है ना किसी चीज़ का, बिल्कुल लाल जो है वो फेस हो गया है। लेकिन थोड़ी देर अभी वापस बैठूंगी ना अंदर तो नॉर्मल हो जाएगा, बिल्कुल कुछ भी दिखाई नहीं देगा फेस पे। और अभी सवा बारह का टाइम हो गया है और काम मेरा सारा ख़त्म हो गया है, वीडियो की एडिटिंग हो गई है, अभी जो है व्लॉग का एंड करना बाकी है और उसके बाद जो है मुझे काफ़ी सारे काम जो है वो करने हैं। वो क्या काम करने हैं, क्या है कि जैसे मैंने व्लॉग में आप लोगों को दिखाया है कि मैं पिल्लो वॉश कैसे करती हूँ। मतलब क्या है कि पिल्लो में से जितना भी फाइबर होता है, पहले को क्या होता था, जो पहले के जो पिल्लो आते थे उसमें क्या होता था कि कॉटन होती थी, ठीक है। लेकिन आजकल के पिल्लो में क्या होता है, बहुत लंबे टाइम से देख रही हूँ मैं, करीबन आई थिंक ग्रेजुएशन में थी शायद, या पता नहीं उससे पहले से मैं देख रही हूँ फाइबर के पिलो, मतलब उस टाइम से यहाँ इस साइड जो है फाइबर के पिलो उस टाइम से आने जो है वो शुरू हो गए थे। और तो फाइबर के पिलो कैसे वॉश करते हैं, फाइबर जो क्या होता है, जो पिलो होता है ना उसको एक साइड से पूरा खोल के और सारा जो है फाइबर बाहर निकाल लो और उसको छोटे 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 छोटे, जैसे कॉटन को हम तोड़ते हैं ना, ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़ों में जिसको तोड़ना होता है, क्योंकि वो पिचक जाता है बिल्कुल बहुत लंबे टाइम तक। बहुत बार ऐसा होता है कि हम साल साल भर तक जो है वो पिलो वॉश नहीं करते, छः छः महीने तक पिलो वॉश नहीं करते। लेकिन मैं क्या करती हूँ, अभी सर्दियाँ जैसे अभी जाने वाली हैं तो अभी मैंने वॉश कर लिया, उसके बाद गर्मी में हर तीसरे महीने में ये काम करती हूँ। और ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में जब इसको आ, मतलब तोड़ते हैं ना फाइबर को, बहुत ज़्यादा मतलब या तो थोड़ा सा दिखाई देता है, फिर वो बहुत ज़्यादा दिखाई देता है, फिर वो ऐसा हो जाएगा कि पिल्लो में आप वापस भरोगे ना तो वो आएगा ही नहीं, दबा दबा कर जब वो भरना पड़ेगा। और जो पिल्लो के कवर हैं, फाइबर निकलने के बाद पिल्लो के कवर को अलग से जो है सरफ डाल के थोड़ा बहुत अगर ज़्यादा मैले हो गए हैं तो विनेगर डालो, साथ में मीठा सोडा डालो, ये सारी चीज़ें डाल के उसको वॉश कर दो। लेकिन मैंने अभी किया नहीं है, अभी मैं थोड़ी देर में करूँगी क्योंकि मेरा जो है वीडियो का एडिटिंग का काम करना ज़रूरी था, एडिटिंग करना और अपलोड करना, टाइम से एक बजे व्लॉग जाना भी ज़रूरी था। तो अभी ये सारा काम करके आधे घंटे में मेरा और काम खत्म हो जाएगा, उसके बाद जो वॉश करूँगी। दस मिनट में काफ़ी तेज़ धूप निकली है तो दस मिनट में जो है पिलो के कवर जो है वो वॉश हो जाएंगे। वापस इनको पैक कर दूंगी और वापस जो है फिर जो है इसमें टाका लगता है, मशीन मेरे पास है नहीं तो मैं सुई धागा है, सुई धागे से छोटा छोटा टाका जो है मैं इसको लगा दूंगी, क्योंकि हिमांक आने से पहले मुझे काम भी खत्म करना है, नहीं तो फिर ये ना तो पिल्लो मिलेंगे, ना इनके फाइबर मिलेगा, ना इनका कपड़ा मिलेगा, कुछ नहीं मिलना हिमांक आएगा उस टाइम पे। तो, तो बस यही था। और ऐसे ही मैं अपने पिल्लो वॉश कर लेती हूँ। मैंने बहुत बार यूट्यूब पे देखा है, बहुत सारी वीडियोस की मशीन में धो देते हैं और ऐसे ही मतलब बहुत सारे तरीके दिखाए जाते हैं, तो मुझे उनमें से कोई भी, मैं उनमें से बहुत सारे तरीके अपना भी चुकी हूँ, मुझे कोई भी तरीका बेस्ट नहीं लगा। ये जो देसी तरीका है ये सबसे अच्छा तरीका है। तो अभी व्लॉग एंड करती हूँ यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then bye bye. जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना। Thank you so much. और हाँ, ये देखो मेहंदी जो है मेरी बहुत अच्छे से लगी है, ऊपर पूरा ऊपर करके मैं दिखा रही हूँ, बहुत अच्छे से जो है वो मेहंदी लगी है। अभी तो मैंने तेल लगा लिया, अच्छे से मालिश कर ली है और दस दिन के बाद फिर से लगाऊंगी। और मेहंदी की जो टिप है जो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ मैं कुछ जो वो शेयर करूँगी। मैंने कहा था कि मैं शेयर कर दूँगी, लेकिन अभी व्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। Bye bye, thank you so much for watching.